दोस्तो जब से बैंकों और दूसरी बड़ी बड़ी कमपनीज ने अपनी सर्विसेस को डिजिटली या ओनलाइन देना स्टार्ट किया है तब से साइबर क्राइम से जुड़े नए नए तरीके के मामले सामने आने लगे हैं साइबर क्रिमिनल्स ने ने तरीके से लोगों के साथ फ्रॉड कर रहे हैं ऐसे में साइबर क्रिमिनल्स को पकड़वाने उन्हें नयायाले से उचित दंड दिलाने तथा बैंकों और कमपनीज को साइबर फ्रॉड से बचाने के लिए साइबर लॉफिल्ड में साइबर लॉय या cyber law experts की demand बहुत तेजी से बढ़ रही है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आने वाला समय completely digital होने वाला है ऐसे में cyber law field का future bright है इसलिए आज के वीडियो में हम आपको cyber law field में carrier बनाने से संबंदित complete information देंगे तो दोस्तो ऐसी ही law related useful videos का notification पाने के लिए जल्दी से वीडियो को like और channel को subscribe कर लिजिए यदि वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ सेर आवस्य कीजिए तो चलिए आज कब रियो start करते हैं तो दोस्तो हम जितनी तेजी से digital हुए हैं उतनी ही तेजी से cyber crime के cases भी आने लगे हैं इसलिए government और private companies cyber crime से बचने के लिए cyber law या cyber crime experts की मदद ले रही हैं cyber law experts, government, private company या फिर किसी person के साथ होने वाले cyber crimes के मामले सुल जाते हैं इस तरह के experts को cyber law के साथ साथ internet activities की बहुत advanced knowledge होनी चाहिए खास बात यह है कि इस field में competition बहुत कम है और salary भी अच्छी मिल रही है तो दोस्तो cyber law या cyber law experts बनने के लिए या cyber lawyer बनने के लिए जो eligibility जहें उनकी बात कर लेते हैं तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं qualification क्या होनी चाहिए आपके पास तो आपके पास law degree होनी चाहिए चाहिए वो 3 year की law degree हो या फिर 5 year की law degree हो law degree के साथ में post graduate diploma in cyber law होना चाहिए means cyber law में आपके पास PG diploma होना चाहिए इसके साथ साथ आपको computer का अच्छा knowledge होना चाहिए अब दोस्तों अगर बात करें कि age limit क्या demand की जाती है यहाँ पर तो यहाँ पर कोई भी age limit नहीं होती है यहाँ पर matter करता है आपका knowledge जितना अच्छा knowledge है उतने ही अच्छे आप आगे बढ़ सकते हैं अब अगर salary की बात करें दोस्तों तो यहाँ यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आपको आसानी से मिल जाता है तो दोस्तों अगर बात करेंगर job opportunities की तो cyber law आज के जो दोर है उसमें एक बहुत बड़ा field बन गया है cyber law field के experts की services आज बड़ी बड़ी IT companies, government companies और legal firms भी लेती हैं दोस्तों cyber law में आप expert जो specialization होता है उसे चोच कर सकते हैं जैसे की patent, copyright, privacy laws, data safety laws, etc मीज़ ऐसे बहुत प्रकार के हैं जिनमें आप select कर सकते हैं तो दोस्तों आप cyber law से related different job positions जैसे की cyber lawyer, cyber assistant, cyber law experts, cyber law lecturer इत्यादी के रूप में different government या private companies में job start कर सकते हैं और अपने career को एक नया आयाम दे सकते हैं अब बात करें अगर की selection process की की यहाँ पर job का जो selection होता हो कीस आदार पर selection मिलता है तो दोस्तों cyber law field में job के लिए selection only interview के आदार पर होता है क्योंकि cyber law related posts के लिए applications जो requirement है वो बहुत अधिक नहीं होती जो requirement मैंने आपको बताई वही है तो देखें यहाँ पर जो applications हैं वो भी बहुत कम आती हैं तो applications कम आती हैं इसलिए जो है maximum chances interview के ही होते हैं जहां पर applications साधिक होती हैं वहीं पर return exam कराया जाता है तो दोस्तों इस field में competition अभी भी बहुत कम है इसलिए आप अपना career इस field में बना करके अपने future को बना सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद